गुड मॉर्निंग गाइस, तीसरा दिन हमारा यहाँ पे kinnaur पे, और अभी है हम होटल से बाहर निकले हैं। आज लेट उठ हो गए हम उठने के लिए, नौ बज गए हैं। अभी जा रहे हैं kalpa माता मंदिर, फिर उसके बाद यहाँ एक किलोमीटर आगे सुसाइड पॉइंट है, वहाँ पे जाएंगे। मैं आपको व्यू दिखाता हूँ यहाँ होटल से कितना प्यारा व्यू दिख रहा है सामने। यह है kalpa माता का मंदिर सामने, ये स्नोफेड माउंटेन, और नीचे है Reckong Peo इस तरफ। ये सामने मोनेस्ट्री, मोनेस्ट्री है कि kalpa माता का मंदिर बोले गई कुछ लिखा।
ये रास्ते में चिकन शॉप ये बंद है अभी।
हाँ तो चिकन ही देख सुबह सुबह है ना, जा रहा मंदिर और चाहिए इसको चिकन।
तो बच्चे तो ये तो थे माता मंदिर है।
हाँ चलो फिर माता के मंदिर जाते हैं, पहले मोनेस्ट्री जाते हैं। चले अंदर।
चलो भाई, जैसे नज़ारा ना कुछ खूब खास ही है।
तो इधर से बंद लग रहा है गेट।
बंद तो है मतलब, बट माथा मुत्था टेको कोई भी।
चले अंदर हो, देखो इधर भी कर लो। ये है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री kalpa की। चलो ब्यूटीफुल मोनेस्ट्री। यह प्राचीन लोचावा लखंड चीनी kalpa, इसके बारे में लिखा है कुछ मंदिर के बारे में। करनो बंद। गाइस ये है ब्यूटीफुल मंदिर kalpa में, श्री नारायण ब्रह्मा जी का मंदिर है ये। जय हो।
यहाँ पे थोड़ी देर पहले पूजा हो रही। गाइस यहाँ पे माथा टेकने के बाद अभी हम जा रहे हैं नीचे मंदिर, जहाँ पे विष्णु ब्रह्मा का मंदिर है।
विष्णु जी का मंदिर है।
ऊपर नागिन नारायण का मंदिर बताया। अब नीचे जा रहे हैं तो एक मंदिर नीचे भी है।
मतलब जन्नत से कम नहीं है।
ये मंदिर नीचे वो दूसरा ब्यूटीफुल मंदिर kalpa में। चलो अंदर चलें।
चलो भाई।
जय हो। ये दूसरा मंदिर भी बंद है। बताओ क्या नाम है आपका और इसका?
एलिस। शुभादित्य।
अच्छा आप बड़े हो ना। चलो यहाँ पे दो हमें फ्रेंड मिल गए हमें, है ना। पढ़ते हो आप कहाँ पे?
यहाँ स्कूल पर।
अच्छा दोनों भाई बहन हो ना। चलो ठीक है, बाय फिर।
बाय।
प्रसाद प्रसाद मंदिर के इधर भी लो भैया
चलो प्रसाद ले लेते हैं, दो मुझे दो।
सबको दे
ये प्रसाद यहाँ मंदिर का।
ऐसे
हम होटल के बाहर kalpa में और अभी जा रहे हैं सुसाइड पॉइंट के लिए। चलो हो गए तैयार, चलें।
चलो
ये kalpa चौक से यहाँ से है तीन किलोमीटर आगे सुसाइड पॉइंट, इस रास्ते से
साइड पॉइंट इसी साइड है ना,
चलें। कैसी चल रही है एंटॉर्क?
वो बढ़िया। घपा घप घपा घप घप। चले
चलो थ्री किलोमीटर है यहाँ से सुसाइड पॉइंट, सिंगल रोड, सही रास्ता नहीं है ये, आगे ठीक है ठीक है।
स्पीड पंद्रह हो गई है अब पता नहीं।
एंड टॉर्क चढ़ रही है ऊपर, एंड टॉर्क नहीं रुक रही आज, बिल्कुल सीधी चढ़ाई पे भी नहीं रुकती है आज। एक रास्ता ऊपर, यहाँ से नीचे लेफ्ट साइड को है सुसाइड पॉइंट। रोगी थ्री किलोमीटर।
रुक रुक
एप्पल का सीजन अभी भी है यहाँ पे, एप्पल सेब तोड़े जा रहे हैं।
दो तो पीछे रास्ता था थोड़ा सा ख़राब, अब रास्ता है यहाँ पे ठीक, और यहाँ पे फोटोग्राफी कर सकते। इस व्यू देखो यहाँ से कितना खूबसूरत व्यू है।
वो जाना हमने नीचे ना हाईवे
तो गाइज अभी हम जस्ट पहुँच गए हैं सुसाइड पॉइंट। यहाँ पे सेल्फी पॉइंट भी बना है, I love Kinnaur. Side में रेलिंग लगा दी है, पहले ये रेलिंग नहीं होती थी। यही वो पत्थर है, लोग इस रेलिंग के पास गाड़ी खड़ी करके या कुछ भी फ़ोटो क्लिक करते थे। ये सुसाइड पॉइंट, ये नीचे इसकी हाइट देखो आप, I love Kinnaur. ये रेलिंग लगी है लोहे की इस जगह। ऐसे ये है सुसाइड पॉइंट का वो पत्थर बड़ा सा। और यहाँ से ये है व्यू इस लोकेशन का, अमेजिंग व्यू। kalpa से आगे है थ्री किलोमीटर।
ला तू स्कूटी ओ चला टाइम।
सामने से एक हेलीकॉप्टर जाता हुआ।
जोन नहीं भाई, जोन नहीं भाई।
सुसाइड पॉइंट से नीचे देखो गहराई, नीचे है सतलुज रिवर। इस अभी बारह बज गए हैं और kalpa kinnaur का ट्रिप हमारा हो गया है कंप्लीट। अब हम निकल रहे हैं घर के लिए।
ना पाइया बेटी दो मैंने
देखते हैं तीन सौ किलोमीटर kalpa टू हमीरपुर कितना डिस्टेंस होता है रास्ते में। चलो अब कितने किलोमीटर होगा आज हमारा सफ़र? बारह बज गए, कहाँ होगा नेक्स्ट डे,
ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम डेढ़ सौ दो सौ तो करना ही पड़ेगा, तो पूरा तो नहीं हो पाएगा पूरे में तो भाई ऐसा है कि रुकना तो पड़ेगा भाई।
है ना?
पीछे वाला बंदा बोलता है
बस बारिश बता रहे हैं आगे, मौसम ख़राब नहीं हो। यहाँ पे तो है धूप, लेकिन रामपुर shimla के पास होगी बारिश।
मौसम खराब ऊपर से भाई तक
गाइस हमारा kinnaur का तीन दिन का ट्रिप कंप्लीट हो गया है बाइक और स्कूटी पे।
चार पाँच बजे तक।
वही अनटॉर्क पहुंच गई ऊपर पहाड़ों पे। हमीरपुर से kinnaur कितना तीन सौ तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर है ना, इतना डिस्टेंस कंप्लीट किया। और एवरेज कितनी आ रही थी इसकी, तीस। <laughs> फुल टंकी करवा के डेढ़ सौ किलोमीटर निकाला इसने।
एवरेज इसके बीस पच्चीस पच्चीस किलो पच्चीस।
आ, पर यह है कि रुकी नहीं, बिल्कुल चलती गई। और अभी वापस जा रहे हैं घर के लिए। kinnaur से चले थे हम कितने, साढ़े बारह बजे, और अभी पहुंचे हैं रामपुर से थोड़े सा पीछे।